दो तीन बातें हैं। ये जो वोट परसेंटेज घटता हुआ देखा आपको, आप लोग जानते हैं कि पूनम जी भी जानती हैं कि 15 से 20 परसेंट मतदाता वो होता है जो किसी पार्टी का नहीं होता है। वो बार बार परिवर्तन करता है, वो नए नए प्रयोग करता है, वो हर बार कुछ नई आकांक्षा लेकर के वोट करता है। उसमें से कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बाद में उनको लगता है कि इतनी बार से वोट कर रहे हैं, ये तो कुछ नहीं हो रहा है, सब खराब हो रहा है, तो कुछ एक दो परसेंट तो वो लोग फिर वोट डालने नहीं निकलते हैं। दूसरी बात, इस बार के ट्रेंड में जो मैंने देखा है, जो मुझे जानकारियां मिली हैं कि जहां जहां बीजेपी की सीट मानी जाती है, जिन सीट जिन सीट को माना जाता है कि बीजेपी का स्ट्रांग होल्ड वाली सीट रही है, उन सीटों पर वोट प्रतिशत थोड़ा घटा है। जैसे शहरों में वोट प्रतिशत घटा है। और जो सीट सीट्स ऐसी हैं विधानसभा की जो पहले सपा, बसपा या इनकी कभी स्ट्रांग होल्ड जहां था, जहां उनका वोट माना जाता है, वहां पर घटा नहीं है, वहां थोड़ा बहुत बढ़ा ही है। और दूसरी बात जो मैं बार बार शुरू से कह रहा हूं, ये लड़ाई मोदी बनाम योगी बनाम अखिलेश या कोई एक्स वाई जेड नहीं है। ये लड़ाई मोदी और योगी या भाजपा और आरएसएस, उनकी नीतियां, उनके दुष्प्रचार, उनके कुकर्म, उनकी अयोग्यता, उनकी असफलता, उनका तमाम हवा बनाना, उनकी तमाम बड़ी बड़ी बातें, उनका प्रचार तंत्र जो दिन भर इतना दिखाता है कि ऊबन हो गई, लोग टीवी छोड़ने लगे हैं, ये उसके खिलाफ उत्तर प्रदेश की जनता का चुनाव है। और ये चुनाव जनता लड़ रही है और जनता ही जीतने जा रही है। जो सीट मिल रही है वो जनता को मिलने जा रही है। चूंकि लड़ाई में नंबर दो पार्टी अखिलेश यादव और उनके साथ बना हुआ अलायंस है, वही सबसे आगे दिख रहा है। उसमें मैं कई बार कह चुका हूं, प्रियंका गांधी थोड़ी भूल कर गई शुरू में, अगर वो जुट गई होती हाथरस के बाद और लखनऊ नहीं छोड़ती और उन्होंने कुछ चेहरों से बात कर ली होती, उस वक्त एक माहौल ऐसा था कि वो चेहरे प्रियंका गांधी से जुड़ने को तैयार थे और आज प्रियंका गांधी सीधे सीधे मुख्यमंत्री बन रही होती, कोई कोई if but नहीं होता। और चूंकि वो बत्तीस साल से कांग्रेस पार्टी शासन में नहीं है, बाकी लोगों के चेहरे लोग देख चुके हैं, आजमा चुके हैं, वो एक लोगों के लिए नया अनुभव होता, तो निश्चित तौर पर उनका मतदान प्रतिशत कहीं बहुत जाता उनके लिए। लेकिन चूंकि जातिवाद से रंगे हुए उस उत्तर प्रदेश में जो धर्मांधता का भी शिकार रहा है, उसमें जातिवाद की उस लड़ाई में प्रियंका गांधी ने वो राजनीति नहीं की, वो पिछड़ गई हैं इस मामले में, उनका वोट परसेंटेज बढ़ेगा। अच्छा कहा पूनम जी ने, मुझे एक पुराना ध्यान है कि शायद जब सलमान खुर्शीद प्रदेश अध्यक्ष हुए थे उस वक्त कांग्रेस पार्टी का सात साढ़े सात परसेंट कुछ वोट था, लेकिन सलमान खुर्शीद ने जो मेहनत की उतने समय तक, उनके सामने जो चुनाव हुआ था उसका बढ़ के अठारह साढ़े अठारह परसेंट हो गया था। तो कांग्रेस पार्टी के मतदान को भी मैं बढ़ता हुआ देख रहा हूँ। थोड़ी देर पहले वानखेड़े साहब एक बात कह रहे थे रैली और भीड़ की। आप लोगों को याद है 2014 का चुनाव, कि ये कैमरे जो चंद्रमा को दिखा देते हैं और तमाम वो लोग जो आरएसएस के हैं और मीडिया में घुस गए, सतहत्तर से आडवाणी ने शुरू किया था और अब तक वो ये दिखा रहे थे कि इतनी अपार भीड़ है कि कैमरे में नहीं समा रही है। ये आप लोगों ने ये दृश्य बहुत देखा होगा, मैंने उसमें इसमें लिखा भी था। तो ये तो आरएसएस का तौर तरीका है और उसका कोई मतलब नहीं होता, लेकिन एक ही चीज बार बार आजमाने से उस पर भ्रम खत्म हो जाता है। जैसे मोदी जी कोई बहुत योग्य आदमी है, बड़े अच्छे भाषण करता है, ये भ्रम खत्म हो गया जिस दिन उनका टेलीप्रॉम्प्टर बंद हो गया, जब उनकी जबान लड़खड़ाई कुछ का कुछ बोल देते हैं वो, तो ये भ्रम खत्म हो गया सबके बारे में। उसी तरह से ये भीड़ का भ्रम भी खत्म हो गया, धर्म का भ्रम खत्म हो गया, मंदिर का भ्रम खत्म हो गया, हिंदू का धर्म, हिंदू का जो भ्रम था, एक कोई हिंदू खतरे में है, वो खत्म हो गया है। तो अब ये लड़ाई असफलता, अयोग्यता और जितनी चीज मैंने पहले गिनाई उसके बनाम जनता है, और ये लड़ाई जनता लड़ रही है और जनता जीतने जा रही है। किसी एक्स वाई जेड को जीत के अहंकार भी नहीं हो जाना चाहिए, वरना वो बहुत जल्दी धराशायी हो जाएंगे साल भर के अंदर ही और बहुत गिरावट शुरू हो जाएगी। और उसका हम, मुझे उनकी गिरावट से मतलब नहीं है, मुझे मतलब इस बात से कि उनकी गिरावट का फायदा फिर आरएसएस बीजेपी ना उठा ले 2024 के लिए। इसलिए मैं लगातार आप लोगों के द्वारा आगाह करता रहूंगा, जैसे हमेशा करता हूं, कि कहीं अहंकार न पालने, कहीं गलत लोगों से न गिर जाएं, कहीं उसी तरह के गलत ब्यूरोक्रेट से न गिर जाएं, कहीं दलालों और ठेकेदारों से न गिर जाएं, कहीं गैर राजनीतिक लोगों से न गिर जाएं जिनके दिमाग में राजनीति और प्रदेश के सपने नहीं है, जिनके कोई सिद्धांत और संकल्प नहीं है, उनसे न गिर जाएं। जहां तक इस चुनाव की बात आई, मैंने कहा आपको कि वो पंद्रह परसेंट मतदाता जो हर बार चुनाव में वोट परिवर्तित करता, जो किसी पार्टी का नहीं होता है, ये चुनाव भी अधिकतम वही मतदाता निर्णय करने जा रहा है। और वो मतदाता जो भ्रम में आके, जो हिंदू और मुसलमान में आके, जो मुलायम सिंह और अखिलेश के झगड़े में आके भाजपा में चला गया था, वो मतदाता पलटने जा रहा है और वो परिणाम आपको 10 मार्च को देखने को मिलेगा। मुझे कोई भ्रम नहीं है कि विपक्ष की मुख्य पार्टी अच्छा खासा बहुमत लेकर के जीतने आ रही है, इसमें मुझे कोई शक नहीं है।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ news nasha।